Welcome friends, आज के इस वीडियो में हम लोग एक इंपॉर्टेंट टॉपिक पे बात करने वाले हैं कि institute of legal studies Ranchi university Morabadi campus Ranchi, जिसके हम लोगों ने प्रीवियस वीडियो में देखी थी। फुल डिटेल में हमने देखा सिलेबस क्या था, एंट्रेंस डेट क्या है, एग्जामिनेशन फॉर्म भरने की डेट क्या है, एडमिशन डेट क्या है, साथ ही साथ कितने नंबर की एग्ज़ाम होगी और जो भी इससे रिलेटेड इन्फॉर्मेशन थी सभी हमने एक वीडियो में बहुत अच्छी तरह से आप लोगों को समझाया था कि कितने साल का कोर्स है, क्या है सिलेबस, क्या है क्वेश्चन के मार्क्स कैसे आएंगे, ऑब्जेक्टिव सब्जेक्टिव सारा कुछ उसमें क्लियर किया था। एलिजिबिलिटी तक हमने क्लियर किया है। अगर आप देख लिए हैं तो अच्छी बात है, नहीं तो हमारे प्लेलिस्ट में जा कर के आप देख सकते हैं। आज के इस वीडियो में हम लोग रजिस्ट्रेशन फॉर्म की बात करेंगे for admission in LLM. LLM में जो एडमिशन लेना है उसकी जो रजिस्ट्रेशन फॉर्म है उसकी बात हम लोग करने वाले हैं। तो LLM जो है ये दो साल का कोर्स है, मैंने प्रीवियस वीडियो में बताया है। ये जो सेशन है 2022 से 24 का। सबसे पहले फ्रेंड्स हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि आपको यहाँ पर सभी यूनिवर्सिटी से, खास करके आपके यूनिवर्सिटी से रिलेटेड सभी अपडेट सबसे पहले मिलती है। और लाइक करना ना भूले। आइए देखते हैं क्या कुछ दिया गया है। तो हम लोग इसमें देखेंगे कि क्या कुछ फिल करना है, क्या क्या रिक्वायरमेंट है आपको इस फॉर्म को फिल करने में। देखिए सबसे पहले जो है आपको ब्लैंक स्पेस दिया गया है दो वर्ड्स, तो इसमें एक इम्पॉर्टेंट लाइन दिया गया है कि leave the blank space in between two words. Leave the blank space in between two words. समझ में आ रहा होगा आपको कि क्या कुछ कहा गया है। ब्लैंक स्पेस छोड़ना है दो वर्ड्स के बीच में। सबसे पहले यहाँ पर candidates name in capital letter as given in class ten certificate. सबसे पहले यहाँ पर आपको अपना नाम देना है जैसा कि आपका टेंथ का सर्टिफिकेट में दिया गया है। यहाँ पर रिसेंट पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ जो है उसको पेस्ट कर देना है। सेकेंड है father's name in capital letter as given in class ten certificate. जैसा आपने टेंथ में अपना नाम डाला हुआ है, टेंथ के सर्टिफिकेट के अनुसार ही आपको अपना नेम फिल करना है, फादर्स नेम फिल करना है, मदर्स नेम फिल करना है टेंथ सर्टिफिकेट के अनुसार। डेट ऑफ बर्थ है यहाँ पर, उसको फिल करना है। जो आपने टेंथ बोर्ड में डाला है, आधार कार्ड में डाला है, सेम वही डालिएगा, इधर उधर से और कोई नहीं डालिएगा। एज डालना है कि कितने एज जो आपकी है, जो आप यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ डाल रहे हो इसी के अकॉर्डिंग यहाँ पर एज जो है ये डालिएगा। जेंडर मेल है या फीमेल है, नेशनलिटी तो इंडियन ही होगा। कैटेगरी आप अपना डाल सकते हैं, जनरल है, एसटी है, एससी है, ओबीसी, पीएच या फिर अदर कुछ भी है।
नेक्स्ट एड्रेस की बात आती है, फॉर कॉरेस्पॉन्डेंस एड्रेस बोलता है। Any change in the address में प्लीज़ बी इनिशिएट इमीडिएटली। अगर कोई भी चेंज होगा एड्रेस में तो आपको तुरंत उसको क्या होता है बताना। यहाँ देखिए आपको एड्रेस भरना है, कॉरेस्पॉन्डेंस एड्रेस जो है स्टेट फिल कर दीजिएगा, यहाँ पर पिन फिल कर दीजिएगा। कॉन्टैक्ट नंबर, व्हाट्सएप नंबर भी यहाँ पर मांगा गया है, साथ ईमेल आईडी मांगा गया है। और कौन सा ईमेल आईडी मांगा गया है, candidates on valid email ID, candidate का अपना वैलिड ईमेल आईडी जो है वो मांगा गया है। नेक्स्ट आपका है टेन ट्वेल्थ में आपका कहा गया है एकेडमिक रिकॉर्ड, मतलब एजुकेशन से रिलेटेड आपका जो है रिकॉर्ड जो है जो मांगा गया है। Examination, school, college, board, university, year of passing, marks obtained, percentage. सबसे पहले टेंथ, ट्वेल्थ और ग्रेजुएशन, जो कि लो का ग्रेजुएशन का मांगा गया है या डिप्लोमा जो है ट्वेल्थ का वो। टेंथ में आपने जिस स्कूल कॉलेज से किया है, कौन से बोर्ड से किया है, ईयर ऑफ पासिंग क्या है, मार्क्स कितना आपने ऑब्टेन किया है, परसेंटेज कितना है, ये सभी आपको फिल करना है। ट्वेल्थ में भी school, college, board, university, year of passing, marks obtain and percentage. Graduation जो लो का है, लो का आपको फॉलो करना है। यहाँ पर देखिए सारा कुछ फिल करना है। अब पेरेंट्स पार्टिकुलर्स, पेरेंट्स पार्टिकुलर्स में यहाँ पर नेम है मदर्स एंड फादर्स, मदर और फादर। नेम अपने माँ का नाम यहाँ लिखना है, यहाँ पर फादर का नाम लिखना है। ऑक्यूपेशन, यहाँ पर क्या करते हैं, ऑक्यूपेशन एंड डेस्टिनेशन आप यहाँ पे लिखेंगे। एनुअल इनकम क्या है, ऑफिस एड्रेस दोनों का यहाँ पर फिलअप करना है। फ़ोन नंबर दोनों का डालना है, ईमेल आईडी दोनों का डालना है। नेक्स्ट है bank detail for online fund transfer. Fund transfer के लिए बैंक डिटेल जो है वो देना है आपको यहाँ पे। Name of Punjab National Bank, ये आपका जो है दिया गया है, अकाउंट नंबर, आईएफएससी कोड। आपको यहाँ पर पेमेंट डिटेल भरना है, तो क्या भरना है, ट्रांजैक्शन आईडी, जो ट्रांजैक्शन किए है उसका आईडी, डेट और नाम। यहाँ पर लास्ट में आपका है सिग्नेचर ऑफ फादर गार्जियन और सिग्नेचर ऑफ कैंडिडेट, आपका अपना हस्ताक्षर, यहाँ पे आपके गार्जियन का हस्ताक्षर।
अब आया है list of enclosure, demand draft for R S five hundred, candidate must can pay the fee by demand draft. Demand draft के द्वारा आप इसको भी बना के दे सकते हैं। किसके फेवर में, यह मैंने लास्ट वीडियो में क्लियर किया हुआ है, इसलिए मैं इस पे ज़्यादा फोकस नहीं कर रही हूँ। डॉक्यूमेंट क्या चाहिए आपको इसके साथ में, वो मैंने उस वीडियो में नहीं बताया, तो आज मैं बता रही हूँ। Self attested copy of the online fund transfer, जो भी आपने फंड ट्रांसफ़र किया है उसकी एक कॉपी सेल्फ अटेस्टेड करके आपको देना है। मार्क्स स्टेटमेंट, टेंथ का मार्क्स स्टैंडर्ड चाहिए एज के प्रूफ के लिए। Copy of the marks statement twelfth standard का भी आपको चाहिए। Copy of the marks statement of graduation in law, law में जो आपने ग्रेजुएशन किया है ट्वेल्थ मतलब टेंथ ट्वेल्थ और ग्रेजुएशन में जो लॉ किया है तीनों की मार्कशीट चाहिए। वहीं पर self attested copy of the latest certificate, अगर आपने कैटेगरी सर्टिफिकेट बना रखा है तो आपको उसको भी वहाँ पर सबमिट करना है, लेटेस्ट वाला जो है। नाउ अब हम लोग बात करेंगे कि हॉल टिकट की। एंट्रेंस टेस्ट देने के लिए आपको हॉल टिकट की आवश्यकता होगी, तो उसकी बात करेंगे। Institute of legal studies Ranchi university Morabadi hall ticket. Hall ticket जो है यह आपका है L L M entrance test 2022, candidate name, date of birth, ये सारा कुछ है। ये हॉल टिकट यहाँ पे फोटो पेस्ट कर देना है आपको। तो ये था आपका हॉल टिकट फ्रेंड्स, ये देख लीजिए आप इसको, आपको इसको भी डाउनलोड करना है। अगर आपको इसको चाहिए तो आप मुझसे कमेंट कीजिएगा, आपको इसकी पीडीएफ भी प्रोवाइड की जाएगी। आई होप फ्रेंड्स आपके लिए वीडियो हेल्पफुल रहा होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। सब्सक्राइब करें हमारे इस चैनल को ताकि सभी अपडेट आपको सबसे पहले मिलती रहे। साथ ही साथ अगर हमारे इस वीडियो से आपको कुछ भी नॉलेज मिला हो, हेल्पफुल रहा हो वीडियो, तो हमारे इस चैनल को ज़रूर से ज़रूर लाइक कर दीजिएगा, हमारे इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, जिससे मुझे अप्रिसिएशन मिलेगा। Thanks for watching, bye bye, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।